केवल एक चमचे से हम हलवाई लोग ककड़ी फ्राई की सब्जी फाइव स्टार होटल में कैसे बनाते हैं, आज मैं वही तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत सीक्रेट राज है, तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। फिर चलिए हम्म, ये मुंह में पानी आने वाली ककड़ी की सब्जी बनाना शुरू कर लेते हैं।
kakdi ki sabji banane के लिए सबसे पहले हाफ के जी ककड़ी लेंगे। ज़्यादा बड़ी मोटी साइज़ की आप ककड़ी मत लीजिएगा, क्योंकि वो अंदर से पकी हुई रहती है, कुछ खोखली रहती है, तो उनमें स्वाद नहीं रहता है। अब इस ककड़ी का आगे वाला पीछे वाला पार्ट अपन कट कर देंगे। एक बात ध्यान में रखिएगा, ककड़ी आप जब भी कट करो तो एक एक ककड़ी का छोटा छोटा बाइट पहले ही टेस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि छोटी ककड़ी लेते हैं ना, वो क्या है कभी-कभी कड़वी निकल जाती है। अगर एक दो ककड़ी कड़वी कसेली निकल गई तो सब्जी ऐसे कड़वी कड़वी लगेगी। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा और ककड़ी को मीडियम या छोटी साइज में कट कर लीजिएगा। फ्राई करने में सभी ये सोचते हैं कि बहुत सारा तेल लगता है, लेकिन देखिए एक चमचे से मैं हाफ के जी ककड़ी आपको फ्राई करके दिखाऊंगी। आप चाहो इस एक चमचे तेल से ही एक किलो ककड़ी भी फ्राई कर सकते हो। तेल जैसे ही गर्म होगा, जो अपन ने ककड़ी कट की है वो सारी की सारी इसमें डाल देंगे। आप ककड़ी को फ्राई नहीं करना चाहो तो बॉईल भी कर सकते हो, लेकिन मैं शादी पार्टियों में हम kakdi ki sabji kaise banate hain वो तरीका शेयर कर रही हूँ। दूसरा तरीका भी होता है ककड़ी को फ्राई करने का, ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा लेकर फिर फ्राई करते हैं, लेकिन घर पे आप फ्राई कर रहे हो तो आप ऐसे फ्राई कर सकते हो, तेल की बचत हो जाएगी। जब तक ककड़ी फ्राई हो रही है तब तक अपन दो तीन पेस्ट तैयार कर लेते हैं। पहला हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट तैयार करेंगे। छः सात हरी मिर्च, छः सात लहसुन की कलियां, एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा। अगर आपकी हरी मिर्च बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप कम क्वांटिटी में लीजिएगा, अगर स्पाइसी ना हो तो आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। और एक कटोरी हरी मिर्च, लहसुन, अदरक का पेस्ट बना लेंगे। हरी मिर्च की जगह आप फ्रेश लाल मिर्च भी ले सकते हो।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात ध्यान में आपको यही रखना है कि आपको टमाटर कैसे लेने हैं। टमाटर सलाद वाले लेने हैं। सलाद वाले क्यों? क्योंकि ये खट्टे नहीं होते हैं, इनकी ग्रेवी अच्छी बनती है, ये ग्रेवी में पानी नहीं छोड़ते हैं। ऐसे लाल लाल सलाद वाले टमाटर लोगे तो प्यूरी का कलर भी अच्छा आएगा। पांच मैंने सलाद वाले टमाटर पीस लिए हैं। ऐसे बिल्कुल बारीक पीसना है आपको। जब तक ये दो पेस्ट अपन तैयार करें तब तक अपनी ककड़ी भी फ्राई हो चुकी है। जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ ना, उस तरीके से आप ये सब्जी बनाओगे तो फटाफट बन जाएगी। ककड़ी फ्राई कर लेने के बाद भी देखिए पूरा का पूरा ऑयल ऐसे के ऐसे ही बच गया। हल्की हल्की ऐसे सुनहरी होने लग जाए, थोड़ा सा भी पानी ना दिखे, केवल तेल तेल बच जाए कढ़ाई में, तो सोच लीजिएगा आपकी ककड़ी फ्राई हो चुकी है। और इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये एक चमचा अपन ने तेल लिया है ना, वो ऐसे के ऐसे बच गया है। अब इसमें दो चमचे और तेल के ऐड कीजिएगा। क्यों? क्योंकि अपन ने मिर्च का भी पेस्ट बनाया है, टमाटर की भी प्यूरी है। जब भी कोई पेस्ट प्यूरी की सब्जी बनाते हैं उसमें तेल ज़्यादा लगता है। मैं ऊपर से कोई गरम मसाला ऐड नहीं करूँगी। तो हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून राई, तीन चार मीठे नीम के पत्ते, दो लौंग, एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा दरदरा मैंने पीस लिया है। दालचीनी और लौंग को ऐसे मिक्स करके पीसते हैं तो बिल्कुल गरम मसाले जैसा टेस्ट देगा। ये सब जैसे ही चटकने लग जाएंगे, इसमें चार प्याज छोटी-छोटी साइज में कट करके ऐड करना चाहो तो छोटी-छोटी साइज में भी कट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज इनकी कट की है। बहुत कम होता है कि मैं प्याज की प्यूरी बनाती हूँ, क्योंकि प्याज की प्यूरी पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगाती है और ऐसे डायरेक्ट प्याज डालते हैं वो जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। जैसे ही प्याज फ्राई होंगे, हरी मिर्च अदरक वाला जो पेस्ट अपन ने बनाया है वो इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर इस पेस्ट को भी पकाएंगे। टमाटर की क्वांटिटी मैंने इसलिए कम ली है क्योंकि मैं इसमें दही या छाछ बाद में ऊपर से और ऐड करूँगी। केवल आप खटाई के लिए टमाटर ऐड कर रहे हो तो आप टमाटर की क्वांटिटी ज़्यादा लीजिएगा। गैस की आंच बिल्कुल मीडियम कर देंगे क्योंकि बुलबुले उछलकर बाहर आते हैं, तो फटाफट से मसाले ऐड कर लीजिएगा। दो चम्मच साबुत धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपकी लाल मिर्च पाउडर बहुत ज़्यादा स्पाइसी है तो आप कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक है। एक चम्मच हल्दी पाउडर। देखिए जो अपन ने साबुत धनिया पाउडर ऐड किया है उससे क्या बेनिफिट है। एक तो ग्रेवी गाढ़ी कंटेंसी की बनेगी, तीखेपन का भी बैलेंस करेगा और सब्जी का भी टेस्ट बढ़ाएगा। पानी वगैरह कुछ भी ऐड मत कीजिएगा। इन सभी को अच्छे से मिलाकर ढककर पकाएंगे। ढकना ज़रूरी है, अगर आप इसे ढकोगे नहीं तो बुलबुले के छींटे गैस पर लग जाएंगे। याद रखिए, लेकिन बीच-बीच में आपको स्टर करते रहना है, वरना ये पेंदे के ही चिपक जाएगी। प्यूरी देखिए तेल छोड़ चुकी है और जाली भी इसमें पड़ने लग गई है, मतलब अपनी प्यूरी पक चुकी है। अब एक कटोरी छाछ की ऐड करेंगे। फ्रेश छाछ है, बिल्कुल भी खट्टी नहीं है, तो आप डेढ़ कटोरी छाछ की ऐड कीजिएगा। मेरी छाछ थोड़ी सी खट्टी है तो मैं एक कटोरी ही ऐड कर रही हूँ। और दो गिलास पानी के। ऐसे चमचे को चलाते हुए छाछ को पकाएंगे। जो अपन ने तेल डाला है वो देखिए पूरा का पूरा ऊपर आ चुका है। ये ऊपर तभी आता है जब अपन ने टमाटर की प्यूरी परफेक्ट पकाई हो, वरना इतना तेल ऊपर नहीं आता है। चार चम्मच मैं यहाँ पर कोकोनट पाउडर की ऐड कर रही हूँ। kakdi ki sabji में या ग्रेवी वाली सब्जी में अगर अपन कोकोनट पाउडर डालते हैं तो टेस्ट बढ़ा देता है और साथ में हेल्थी भी होता है। दस पंद्रह लहसुन की कलियां क्रश करके मैंने ऊपर से भी ऐड किया है। फिर फ्राई की हुई ककड़ी ऐड करेंगे। एक दो मिनट गैस को चलाएंगे, क्योंकि ऊपर से जो अपन ने कच्चा लहसुन ऐड किया ना, उसकी कच्ची स्मेल रह सकती है। आप चाहो कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो, मेरे पास है नहीं तो मैं लीव कर दी हूँ। हरे धनिए की पत्तियाँ भी ऐड कर सकते हो फ्रेश है। एक दो मिनट हो चुकी है, अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। अपनी टेस्टी सी एक चमचे तेल से ककड़ी फ्राई की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। मुझे उम्मीद है जो मैंने आपके साथ तरीका शेयर किया है, जो मेजरमेंट शेयर किया है, वो अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी कोई मन में डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। हम्म, यकीन कीजिए, एक बार आप ऐसे मेरे तरीके से ये ककड़ी फ्राई की सब्जी बनाकर देखिए, सब अंगुलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।